हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग आ गए हैं carbon एंड compounds का लास्ट पार्ट में। थोड़ा सा पार्ट और बचा हुआ है इस चैप्टर में। इस चैप्टर को थोड़ा सा फटाक से जल्दी से हम लोग ख़त्म करते हैं, ठीक है। Good morning everyone. Okay, now let's start. आज हमारा चैप्टर आप लोग जान ही रहे थे, हम लोग carbon एंड इट्स compounds के सीरीज में हम लोग बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों को पढ़ा पढ़ें, ठीक है। आज हम लोग इस, इस चैप्टर का लास्ट पार्ट पढ़ने वाले हैं। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मेरा पूरा यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस चैप्टर में कहीं से भी कोई भी डाउट नहीं होने वाला। Now let's start. देखिए, उससे पहले आज का हमारा मोटिवेशन क्या है। आज का हमारा मोटिवेशन कहता है कि कौन कहता है, क्या बोलता है, कौन कहता है, कौन कहता है कामयाबी किस्मत तय करती है। कोई कहता है क्या कि कामयाबी जो होता है किसी भी व्यक्ति का वो किस्मत तय करता है? ना। इरादों में दम हो तो मंजिलें भी झुक जाती, झुका करती है। बस आपका इरादे जो हैं, इरादे आप अपना एकदम बुलंद रखिए दोस्तों, ठीक है। मेरा पक्का यकीन है कि सक्सेस कदम जरूर चूमेगी, ठीक है। इसलिए कहा गया है कि कौन कहता है कि कामयाबी किस्मत तय करती है, इसलिए किस्मत के भरोसे मत बैठिए, ठीक है। इरादों में दम हो तो मंजिलें भी झुका झुका करती है। ओके, now let's start. देखिए, आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सम इंपॉर्टेंट carbon compounds, ठीक है। कुछ ऐसे सम इंपॉर्टेंट carbon compounds हैं जो बचे हुए हैं, ठीक है। वो कौन-कौन से कार्बनिक कंपाउंड्स हैं? वो है ethanol. क्या है? ethanol और ethanoic acid. कौन-कौन ऐसा है? ethanol है और ethanoic acid है। तो हम पहले ethanol को ख़त्म करेंगे, उसके बाद ethanoic acid को ख़त्म करेंगे। कहता है कि ethanol क्या है? ईथ प्लस नॉल, यानी कि ये ओइक एसिड है, मैंने सॉरी अल्कोहल सीरीज है, ठीक है। Is that clear? Ethanol is a liquid at a room temperature. Ethanol जो होता है, ethanol जो शराब को ही लगभग हम लोग कहते हैं, ठीक है, वो रूम टेम्परेचर पर क्या होता है? लिक्विड होता है, ठीक है, चाहे वो मेल्टिंग में हो या बॉइलिंग पॉइंट में हो। इसलिए ethanol is commonly called alcohol. इसलिए ethanol को क्या कहा जाता है? अल्कोहल कहा जाता है। And is the active ingredients of all alcoholic drinks. और यह जो है एक्टिव इंग्रेडिएंट है, बहुत ही एक्टिव इंग्रेडिएंट है सारे अल्कोहलिक ड्रिंक्स से। इन एडिशन ऐड करते हुए, because it is it is good solvent, क्योंकि यह गुड सॉल्वेंट होने के कारण, गुड सॉल्वेंट होने के कारण it is also used in the medicine such as the tincture iodine. क्या बोला मैंने? टिंचर आयोडीन। इसका जो मेडिसिन में भी है जो यूज किया जाता है, वो कौन सा मेडिसिन है? टिंचर आयोडीन में, कप सिरप में, कप सिरप में। जब हम लोग का सर्दी खांसी हो जाता है तो हम लोग कप सिरप पीते हैं ना, तो उसमें भी ethanol पाया जाता है। Is that clear? Okay. And many tonics, और बहुत सारे टॉनिक में भी पाया जाता है, ठीक है। Ethanol is also soluble in water in all portion. कहने का मतलब ethanol जो है वाटर के सभी पोर्शन में क्या है? सॉल्यूबल है। Is that clear?
Consumption of small quantities of dilute ethanol causes drunkenness. कहने का मतलब अगर स्मॉल क्वांटिटी में कंजम्पशन किया जाए, यानी इसको पिया जाए, ये देखिए अगर इसको स्मॉल क्वांटिटी में अगर इसको पिया जाए तो इसको खतर, तो इसका जो है खतरनाक लत लग सकती है, काउसेस ethanol ड्रंकनेस, ठीक है। Even though this practice is condemned, इसीलिए इस प्रैक्टिस को है जो क्या किया जाता है, निंदा किया जाता है, यानी कंडेम्ड किया जाता है, बुराई किया जाता है कि इसको पीना नहीं चाहिए, ठीक है। It is socially widespread practice, ये सामाजिक रूप से पूरी तरह से हमारे आसपास बाजू में है जो पड़ोस, आस पड़ोस में पूरी तरह से ये फैला रहता है। आप देखते हैं ये सब है जो पी के लुढ़कल रहते हैं, ठीक है, तो इसलिए इसको प्रैक्टिस माने इसको पीना नहीं चाहिए, ठीक है। और देखिए इसके बारे में अब कहता है कि however, however intake of even small quantity of pure ethanol, ठीक है, कॉल्ड एब्सोल्यूट अल्कोहल। कहने का मतलब है अगर आप क्या बोलता है कंटिन्यूली, क्या बोलता है कंटिन्यूली अगर आप इसे इनटेक करते हैं, ठीक है, अगर इसे कंटिन्यूली अगर कोई बंदा स्मॉल अमाउंट में, अ, प्योर ethanol को अगर कोई पीता है, can be lethal, घातक हो सकता है, डेडली साबित हो सकता है, ठीक है, उसकी जान भी जा सकती है, देखिए उसकी जान भी जा सकती है। Also term consumption of alcohol leads to many health problems, बहुत ज़्यादा हेल्थ प्रॉब्लम भी ला सकता है। फिर आपको ऐसे ही टंगा हुआ बोतल मिलेगा और ये डॉक्टर है जो आपको इलाज करते हुए मिलेंगे, ठीक है। इसलिए कभी भी जीवन में बच्चों इस प्रकार के चीज़ों से एकदम दूर रहिएगा, ठीक है, ये घातक और प्राणघातक हो सकता है। Is that clear? Okay. अब देखिए ये क्या आ गया, मैंने भी यही पढ़ाया, एनसीईआरटी का बुक है, प्रॉपर्टीज ऑफ ethanol मैंने पढ़ा दिया, प्रॉपर्टीज ऑफ ethanol मैंने ये वाला पा-, पार्ट पढ़ा दिया, ठीक है। अब मैं बता रहा हूँ कि रिएक्शंस ऑफ ethanol, ethanol जो है कौन-कौन किस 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 के साथ है जो रिएक्शन करता है, ठीक है। तो रिएक्शन विद सोडियम, वो किसके साथ रिएक्शन करता है, सोडियम के साथ रिएक्शन करता है। किसके साथ रिएक्शन करता है, सोडियम के साथ। देखिए जब सोडियम जो है ethanol के साथ, ethanol का सूत्र होता है C two H five O H, eth का मतलब दो carbon, एथ का मतलब दो carbon और ओल मतलब एल्कोहल, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको तोड़ के लिखा हुआ है C H three C H two O H. देखिए इसमें carbon की संख्या दो है, हाइड्रोजन की संख्या पाँच है। Is that clear? वही बात यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। तो C two H five O H को हम लोग ethanol बोलते हैं, ठीक है। जब सोडियम के साथ ethanol, अ, रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है, सोडियम इथॉक्साइड बनाता है। क्या बनाता है, सोडियम इथॉक्साइड प्लस हाइड्रोजन निकल जाता है। Is that clear? अब देखिए अब क्या कह रहा है, हम्म हम्म। अब कह रहा है कि reactions to Reactions to give the unsaturated hydrocarbons heating of the ethanol at a 443 Kelvin with excess with excess concentrated sulfuric acid results in the dehydrate dehydration of ethanol. देखो, अगर ethanol को आपको डिहाइड्रेट करना है, डिहाइड्रेट करने का मतलब उसमें से पानी निकालना है, डिहाइड्रेट करने का मतलब क्या करना है, उसमें से पानी निकालना है, उसमें से क्या निकालना है, पानी। कह रहा है कि C two C H three C two H C H two O H यानी कि ethanol में जब कॉन्सेंट्रेट किया है, हॉट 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 किया जाता है, गर्म किया जाता है 443 केल्विन पे सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंटेशन में, तो ये क्या बना देता है, तो ये बना देता है बच्चों C H two double bond C H two यानी मीथेन बनाता है। क्या बनाता है, इथेन, सॉरी इथेन बनाता है। Is that clear? Ethane बना देता है, ओके। और एच टू ओ क्या निकल जाता है, बाहर निकल जाता है। Clear? Can we move ahead? अब देखिए, the concentrated sulphuric acid can be regarded as the dehydrating agent, removes the water from ethanol. Water, water को ethanol से क्या कर देता है, अलग कर देता है, ठीक है। अब देखिए, अब क्या कह रहा है कि आपके एनसीईआरटी का बुक ही है, कहता है बच्चों कि how do alcohol affects living beings. Alcohol जो है लिविंग बींग्स को कैसे अफेक्ट कर सकता है, ये भी कोई पूछने की बात है क्या? आप लोग तो आस पड़ोस में देखते ही होंगे, लोग जब पी यू लेते हैं, ठीक है, मतलब शराब पी लेते हैं, इसको शराब ही कहते हैं, शराब ही है, ठीक है, ethanol, वो पी लेते हैं तो क्या इफेक्ट करता है बताइए आप ही। When large when large quantities of ethanol are consumed, consumed माने ज़्यादा पिया जाए, it tends to, it tends to slow metabolic process, आपको प-, पाचन की तंत्र यानी आपका मेटाबॉलिज्म सिस्टम जो है पूरी तरह से ख़राब कर देता है, and depress the central nervous system, और आपका नर्वस सिस्टम, नर्वस सिस्टम को भी ये जो डिप्रेस्ड कर देता है, जिसके कारण this results in the lack of coordination, जिसके कारण वो बंदा जो है सही से खड़ा नहीं हो पाता है और लड़खड़ाते रहता है। मेंटल कंफ्यूजन, पूरी तरह कंफ्यूज रहता है कि वो बोलना क्या है, किसी को कुछ भी बोल देता है, नहीं। Doriness, doriness, lowering of the normal inhabitation, वो सही तरीके से एक जगह पे स्थिर रह नहीं सकता है। एंड फाइनल स्टॉपर, और वो पूरी तरह से अपने आप का आपा खो बैठता है। The individual may feel relaxed without really realizing that his sense of judgment, sense of timing, कहने का मतलब जो भी व्यक्ति इस तरह से काम करता है वो पूरी तरह से रिलैक्स महसूस करता है। रिलैक्स कहने का मतलब मैंने उसके में सेंस ऑफ जजमेंट कुछ भी नहीं है, उसको क्या ज-, मैंने सही है क्या गलत है उसको कुछ पता ही नहीं चलने लगता है। सेंस ऑफ टाइमिंग, उसको टाइम का कुछ नहीं पता रहता है, मैंने जन्ने तन्ने बड़ाल चलेगा। And muscular coordinations have been seriously impaired, और उसका जो मस्कुलर कोऑर्डिनेशन भी है जो सही तरीके मैंने हाथ उठाना चाहेगा ऊपर तो जाएगा नीचे, ठीक है, नीचे लाना चाहेगा तो जाएगा ऊपर, ठीक है, तो उसका मैंने मस्कुलर कोऑर्डिनेशन भी क्या हो जाता है, पूरी तरह से बिगड़ जाता है।
अनलाइक ethanol, इसी तरह से ethanol जो है, इनटेक ऑफ the methanol, अगर ethanol की तरह मेथनॉल भी होता है, ठीक है, अगर मेथनॉल को लिया जाए in a small quantity can cause death. लेकिन अगर आपने ये गलती से ये मेथनॉल ले लिया, क्या ले लिया, ethanol की जगह अगर आपने मेथनॉल पी लिया बच्चों, ठीक है, तो पूरी तरह से डेथ हो सकता है। क्या हो सकता है, पूरी तरह से जान ही चला जाएगा। इसलिए कहा जाता है कि methanol is oxidised to methanol, methanol in the liver, ठीक है, वो क्या होता है ना, ऑक्सीडाइज हो जाता है लीवर में। And methanol reacts rapidly with the components of the cells. अब मेथनॉल जो है, मेथनॉल रिएक्ट करता है रैपिडली कंपोनेंट्स ऑफ सेल्स, माने जो भी आपकी बॉडी में सेल है उसे रिएक्ट करता है। It it coagulates the protoplasm, ये प्रोटोप्लाज्म को जमा देता है। In much some same way an egg is coagulated by cooking. कैसे क्या बोलता है, एग माने अंडे को जब उबालते हैं तो कैसे कड़ा हो जाता है, माने गुब गुब हो जाता है, उसी तरीके से प्रोटोप्लाज्म जो आपका सेल होता है, सेल आपने पढ़ा होगा तो सेल के अंदर वाले पूरे पार्ट को हम लोग प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन के अंदर वाले पार्ट को, वो पूरी तरह से एकदम कोगुलेटेड हो जाता है। Methanol also affects the optic nerves, आपकी आँखों को भी है जो मेथनॉल माने इफेक्ट कर सकता है और काउसिंग ब्लाइंडनेस, और आपको अंधा बना सकता है। क्या बना सकता है, अंधा, blind. Ethanol is an important industrial solvent, जबकि ethanol जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है, माने औद्योगिक रूप से यानी इंडस्ट्रियल रूप से इसको ज़्यादा बनाया जाता है। To prevent misuse of ethanol produced for ethanol industrial use, it is made unfit for drinking by adding poisonous substances like methanol to it. Dyes are also added to color the alcohol blue so, so that, so that it can be identified easily. ठीक है, this is, this is called denatured alcohol. कहने का मतलब है अगर आपने, अगर आपको पता करना है कि कौन सा ethanol है और कौन सा मेथनॉल है, ठीक है, तो आप उसमें है जो बाल रंगने वाला जो डाई होता है ना, कोई भी रंग उसमें मिलाइए, ठीक है, तो उस क्या हो जाता है, ब्लू कलर अगर चेंज हो जाएगा तो समझ जाएगा कि वो कौन है, मेथनॉल है, और अगर कलर चेंज नहीं हो रहा है तो समझ जाएगा कि ethanol है, ठीक है। और इस टाइप के इसको हम लोग बोलते हैं डीनेचर्ड करना है अल्कोहल को। Is that clear? क्या मैं समझा पाया? ओके, नेक्स्ट। अब देखिए क्या कहता है कि अब हम लोगों ने ethanol तो पढ़ लिया, अब हम लोग पढ़ते हैं ethanoic acid. Ethanoic acid जो है is commonly called acetic acid. इसको क्या कहते हैं, एसिटिक एसिड, खट्टा होता है। Ethanoic acid is commonly called acetic acid and belongs to a group of acidic acids of carboxylic acid. ये कार्बोक्सिलिक एसिड के ग्रुप में क्या करता है, बिलोंग करता है। 5 से 8% of the solution of acetic acid is water. 5 से 8% जो है एसिटिक एसिड में क्या होता है, वाटर होता है। क्या होता है बच्चों, वाटर होता है।
जिसको क्या कहते हैं, जिसको कहते हैं, जिस is called vinegar and is used widely as a presentative preservative, माने प्रिजर्वेटिव माने रक्षक, रक्षक के रूप में इन पिकल्स। अच्छा, जो अचार होता है, जो मम्मी अचार बनाती है पिकल्स, उसमें देखते होंगे विनेगर डालते होंगे, ठीक है, नींबू पानी भी बोलते हैं शायद इसको, ठीक है, नींबू में पानी मिला के ज़्यादा मैंने तो वो विनेगर बन जाता है और उसको जो पिकल्स में मिला दिया जाए, ठीक है, तो वो ला-, लंबे समय तक वो क्या रहता है, बचा हुआ रहता है, तो वही बोलता है विनेगर। विनेगर समझ में आ गया, acetic acid is called vinegar and it is the form of carboxylic acid and it is also known as ethanoic acid. The melting, the melting point of the pure ethanoic acid is 290 Kelvin, यानी अगर आपको ethanoic acid को अगर मेल्ट करना है तो 219 केल्विन दीजिए, and hence it often freezed and hence often freezes during the winter in cold climates. अगर कोल्ड क्लाइमेट में अपने आप क्या हो जाता है, जम जाता है, फ्रीज्ड हो जाता है। This gave rise to its name glacial acetic acid. यही है जो इसको क्या नाम देता है, glacial acetic acid. Is that clear? Okay, next. अब देखिए क्या कह रहा है, the group of organic compounds, the group of organic compounds are called carboxylic acid. जब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बच्चों एक ग्रुप में बन जाते हैं तो उसको बोलते हैं carboxylic acid. Carboxylic acid are obviously characterized by their acidic nature. वो पूरी तरह से क्या होते हैं, एसिडिक नेचर से क्या रहते हैं, कैरेक्टराइज्ड रहते हैं, ठीक है। हाउएवर, नहीं दिख रहा होगा इसलिए मिटा दिया हम आपको ताकि कोई समस्या ना हो, पता नहीं कि रंगने के फेरा में पूरा कदम हो जाए, ठीक है। अब देखिए क्या है, characterized by the their acidic nature. However, unlike mineral, eh, mineral acids, mineral acids like HCl, अगर HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, कौन सा hydrochloric acid, which are completely ionized, which are क्या होते हैं, कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाते हैं। Carboxylic acids are the weak acid. Carboxylic acid क्या होते हैं, वीक एसिड होते हैं बच्चों, ठीक है। अब देखिए, now we are going to make a ester. क्या हम लोग बनाने वाले हैं, ester, E S T E R S. Ester क्या होता है? Ester are commonly formed by the reaction of acid and alcohol. कहने का मतलब है आप एसिड, क्या बोला मैंने, एसिड प्लस अल्कोहल, क्या अल्कोहल, एसिड और अगर आप अल्कोहल को बना दीजिएगा ना तो क्या बनेगा आपको, तो आप प्राप्त कर सकते हैं ester. Ester ethanoic acids react with absolute ethanol. Ethanoic acid जो है, कौन सा एसिड है यहाँ पे, ethanoic acid reacts with absolute ethanol. कौन सा ethanol, absolute ethanol in the presence of an acid catalyst to give an ester. वो क्या देता है आपको, एस्टर देगा, ठीक है। कैटलिस्ट क्या है हम आपको अभी बताएँगे, ठीक है।
कैटलिस्ट उसे कहते हैं बच्चों, ठीक है, मैं देख लेता हूँ कैटलिस्ट बताना है कि नहीं, तभी बता दूंगा। हम्म, देख लीजिए कैटलिस्ट, कैटलिस्ट में वैसे वैसे मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है। कैटलिस्ट उसे कहते हैं बच्चों जो क्या बोलता है, रिएक्शन को बहुत ही तेज या फिर स्लो कर देता है, ठीक है। तो कह रहा है कि ethanoic acid को, ethanoic acid को बच्चों एब्सोल्यूट अल्कोहल के साथ, एब्सोल्यूट, अ, ethanol के साथ कैटलिस्ट के प्रेजेंटेशन में जब करवाया जाता है तो फॉर्मेशन होता है किसका, एस्टर का। जैसे देखिए यहाँ पे टेस्ट ट्यूब ले लिया गया है, ठीक है, टेस्ट ट्यूब लिया गया है, बीकर है, वाटर डाल दिया गया है इसमें, वायर गॉज है, ट्राइपॉड है, बर्नर है, ठीक है। और इसमें क्या मिला दिया गया है, अ, ethanoic acid और अल्कोहल इसमें मिला के इसको क्या बनाया जा रहा है, एस्टर बनाया जा रहा है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट, अब देखिए, अब हम लोग आने वाले हैं हाँ, सेफोनिफिकेशन रिएक्शन। अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, सेफोनिफिकेशन रिएक्शन। सेफोनिफिकेशन रिएक्शन क्या है बच्चों? Generally esters are sweet smelling substances. जब लगभग हम लोग जानते हैं कि स्वीट्स, एस्टर जो होता है स्वीट स्मेलिंग होता है, माने मीठा मीठा गंध देता है। These are used in making perfumes and perfumes and, uh, as a flavouring agents. इसको है जो हम लोग क्या बोलता है, परफ्यूम्स में भी कभी-कभी यूज कर लेते हैं। एस्टर, एस्टर है जो परफ्यूम्स में भी यूज कर लेते हैं, ठीक है। These are used in the making perfumes as a flavor, flavoring agents on treating with sodium hydroxide. और उसको ट्रीट किया जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, ठीक है, which is a, which is an alkali, जो अल्काइली होता है। The ester is converted to back to alcohol. तो एस्टर फिर से क्या कन्वर्ट हो जाता है, एस्टर फिर से कन्वर्ट हो जाता है अल्कोहल में। And sodium salt of carboxylic acid is, this reaction is called saponification reaction. This reaction is called saponification reaction because it is used, because it is used in the preparation of soap. Soap saponification जो रिएक्शन है उसको यूज किया जाता है किसको बनाने के लिए, सोप को बनाने के लिए। Saponification reaction is used to make a soap. यानी कि मैंने बस कुछ नहीं समझाया, मैंने बस इतना ही समझाया कि जब क्या बोलता है, अ, कहाँ गया, कहाँ गया, हम्म, on treating with the sodium hydroxide with an alkali, ester is converted to back to alcohol. यानी कि अगर मैंने एस्टर में सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया, मैंने एस्टर में क्या डाल दिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड, मैंने एस्टर में क्या डाल दिया, अगर सोडियम अगर हाइड्रोक्साइड डाल दिया बच्चों, सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया, ठीक है, तो वो क्या कन्वर्ट हो जाएगा, अल्कोहल में वापस कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और क्या बनाता है इस रिएक्शन को, सेपोनिफिकेशन रिएक्शन बोलते हैं, उसी से हम लोग का सोप उप है जो बनता है, साबुन। Soaps are sodium potassium salt. Soap जो होता है सोडियम और पोटेशियम का सॉल्ट होता है of long chain carboxylic acid, जो लॉन्ग चेन होता है, यानी कि सोप जो होता है सोडियम डायरेक्ट फॉर्मूला ही लिखते हैं, सोडियम, ठीक है, एंड पोटेशियम, पोटेशियम के, ठीक है, इसी का है जो ये संयोजन रूप है। Is that clear? Okay, अब आ जाते हैं फॉर्मेशन ऑफ मीजल्स। मीजल्स कैसे बनता है, ठीक है, मीजल्स के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। मीजल्स क्या है, क्या है मीजल्स, क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं मीजल्स, देख लीजिए। Um, formation of micelles, most, most, most dirt is oily in the nature and as you know oil does not dissolves in water. आप जानते हैं कि जितने भी डस्ट पार्टिकल हो, क्या हो बच्चों, जितने भी डस्ट पार्टिकल होते हैं, क्या बोलते हैं जी, नहीं चलो इसको हटाते हैं, जितने भी डस्ट पार्टिकल होते हैं बच्चों, ठीक है, वो ऑयली नेचर के होते हैं। कैसे नेचर के होते हैं? ऑयली नेचर, यानी जितना भी गंदगी है आपके कपड़े में कुछ भी लगता है वो ऑयली नेचर में लगता है, ठीक है। Oil does not dissolve in water, और आप जानते हैं कि ऑयल जो है पानी में घुलता नहीं है, ठीक है। The molecules of soap are sodium and potassium salt, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो सोडियम, सोप का जो मॉलिक्यूल्स है सोडियम और पोटेशियम जो है, of the long chain of the carboxylic acid, the ionic ends of the soap interacts with the water. वो ionic, ionic ends जो है water के साथ क्या होते हैं, interact होते हैं, while the carbon chains interact with oil. और वही carbon chains क्या करते हैं, उसको है जो अट्रैक्ट करते हैं। Is that clear? The soap molecules, जो सोप का मॉलिक्यूल होता है, thus form structure is called micelles. अब वही सोप का जो है स्ट्रक्चर क्या करता है, मीजल्स बनाता है। जैसे आप इस चित्र में आप देख पा रहे होंगे, देखिए ऑयल ड्रॉपलेट है, ये क्या है, ऑयल है, ठीक है। और सोडियम जो है सबको, सोडियम क्या कर रहा है, खींच रहा है सबको। सोडियम है जो खींच खींच के इसको क्या कर रहा है, एक स्ट्रक्चर बना दिया, उसको खींच रहा है कि चलो रे ऊपर चलो, कपड़े से बाहर निकलो। Is that clear? तो वही बोल रहा है कि जब वो सोप मॉलिक्यूल्स जो है उसके साथ ऑयल सोप का जो मॉलिक्यूल है सोडियम जो है उस मॉलिक्यूल्स के साथ जब रिएक्ट करता है तो ये जो फॉर्मेशन बनता है ना, ये वाला, ये जो फॉर्मेशन बनता है बच्चों, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मीजल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मीजल्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है कि where an end of the molecules is towards the oil droplets, molecules जो है टुवर्ड्स जाता है ऑयल ड्रॉपलेट के साथ, and while ionic, ionic ends faces outside, वो पूरी तरह उसको बाँध लेता है। This forms a इमल्सिफिके, emulation, emulation water. ये वाटर को क्या बनाता है, इमल्स, इमल, इम्यूल्स बना देता है, ठीक है।
The soap micelles, the soap का जो मीजल है, thus helps in pulling out the dirt in water. अब वो है जो मीजल्स क्या करता है, सोप के मदद से डर्टी डर्ट को है जो बाहर निकालने में क्या करता है, मदद करता है। मान लिया ये क्लोथ है, यहाँ पे डर्ट है, तो इसको कौन कर रहा है, मीजल्स को निकालने की कोशिश करता है। And we can wash our cloth clean, और हम लोग अपने क्लोथ को क्या कर लेते हैं, पूरी तरीके से क्या कर लेते हैं, क्लीन कर लेते हैं। Is that clear? देखिए अगला स्लाइड में समझेंगे हम लोग और आगे। देखिए सोप्स एंड डिटर्जेंट का क्या काम है। सोप तो अभी आप लोगों ने पढ़ा ही, डिटर्जेंट क्या होता है, डिटर्जेंट यही है आपको बच्चों, ठीक है, जो, अ, सर्फ जिसको बोलते हैं, ठीक है, detergent powder. Have you ever observed while washing that foam, foam यानी फेन, is formed with difficulty and an insoluble substances that is called scum, that is called scum. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, कि what is scum, ठीक है। The scum उसे कहते हैं बच्चों। Have you ever observed that the washing that the foam is formed with the difficulty and insoluble substance that is called scum. जब भी आप पानी के टब में कुछ साबुन को घोरते हैं या फिर डिटर्जेंट को घोरते हैं तो जो नहीं घोलता है, इनसोल्यूबल होता है, उसी को हम लोग स्कम बोलते हैं। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्कम, ठीक है। Remains after the washing with water, ठीक है, पानी कपड़ा धोने के बाद भी वो बचा हुआ ही रहता है। This is caused, this is caused by the reaction of soap with calcium and magnesium salt. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वाटर जो है कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट के साथ रिएक्शन कर जाता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट के साथ रिएक्शन कर जाता है सोप जो है, ठीक है। Uh, which, which causes the hardness of water. ये क्यों होता है, पानी जब हार्ड होता है ना, पानी हार्ड होने के कारण हार्ड वाटर में ये कांड हो जाते हैं, ठीक है। Hence you need, hence you need to use a large amount of soap, इसीलिए हेंस इसलिए आपको है जो ज़्यादा अमाउंट में सोप को यूज़ करने की ज़रूरत वहाँ पड़ जाती है। This problem is overcome by using another class of compounds that is called detergent. अब देखिए, अगर आप कपड़े को साबुन से धोते होंगे, कपड़े को अगर साबुन से धोइएगा तो स्कम जम जाएगा। क्या जम जाएगा? स्कम, और उसमें आपको ज़्यादा मात्रा में है जो साबुन लगाना पड़ेगा। तो इसी समस्या से दूर हटने के लिए साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, डिटर्जेंट का खोज किया। क्या चीज़ का खोज किया? डिटर्जेंट। डिटर्जेंट जो है हार्ड वाटर में भी क्या कर देता है, detergent as a cleaning agent. Detergent जो होता है हार्ड वाटर में भी कपड़े को क्या कर देता है, आसानी से धो देता है। Is that clear? अब देखिए ये हमारे डिटर्जेंट लिक्विड में भी आता है। कह रहा है कि detergents, detergents are generally sodium salt. Detergent जो होता है सोडियम का ये क्या होता है, सॉल्ट होता है। Sodium salt of sulphonic acid, क्या होता है, सोडियम सॉल्ट का सल्फोनिक एसिड होता है। एंड अमोनियम सॉल्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, sulphonic acid and ammonium salt, ठीक है, with chlorides and bromides ions. उसके जो क्लोराइड और ब्रोमाइड आयंस हैं, बोथ हैव लॉन्ग हाइड्रोकार्बन्स, दोनों के हैं जो ब-, लंबे लंबे हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। The charged ends of these compounds do not form जो charge ends of these compounds do not soluble precipitate with the calcium and magnesium ion. Precipitate माने नीचे में जम जाना, ठीक है, नीचे में क्या हो जाते हैं, जम जाते हैं, नीचे में ये क्या हो जाते हैं, जम जाते हैं, ठीक है। तो बोल रहा है कि प्रेसिपिटेट हो जाते हैं, क्या क्या प्रेसिपिटेट हो जाएँगे, कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस क्या हो जाते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस क्या हो जाते हैं, प्रेसिपिटेट हो जाते हैं। Is that clear? Hard water में, हार्ड वाटर में कैल्शियम और मैग्नीशियम क्या हो जाते हैं, नीचे में जाके ये हो जाते हैं, क्योंकि स्कम है जो वो घुल के जो ऊपर हो जा रहे थे, साबुन बर्बाद कर देते, वो जबकि डिटर्जेंट अगर आप घोलिएगा, साबुन में ऐसा नहीं हो रहा था, साबुन में ऊपर में जो स्कम जम जा रहा था, क्या जम जा रहा था, स्कम, है ना, साबुन से धो रहे थे तो स्कम जम जा रहा था। वहीं अगर हम डिटर्जेंट से धो रहे हैं तो उसको क्या कर दे रहा है, सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम को नीचे में प्रेसिपिटेट कर दे रहा है। क्या कर दे रहा है बच्चों, precipitate. Thus they remain effective in hard water. और ये इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये हार्ड वाटर में क्या है, रामबाण है, हार्ड इफेक्टिव है, ठीक है। Detergent are usually used to make shampoo, इसलिए detergents are usually used to make shampoo, shampoo बनाने में भी इसका यूज होता है। And products of the cleaning clothes, और क्लीनिंग क्लोथ्स को बनाने के लिए भी कुछ प्रोडक्ट्स का यूज किया जाता है। Is that clear? Detergent मतलब समझ में आ गया। अब देखिए मीजल्स क्या है। हाँ बच्चों, ये लास्ट पोर्शन है, इस पोर्शन के बाद हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसको फटाक से खत्म करते हैं। हम्म, आ जाओ, ठीक है। मीजल्स मैंने बता ही दिया कि मीजल्स क्या होता है, ठीक है। तो मीजल्स का काम कैसे करता है वो बता रहे हैं। Soaps of, soaps are molecules in which two ends having different properties, different differing properties, one hydrophilic that is interacts the that is interacts with the water, while other ends with the hydrophobic that is interacts with the hydrocarbons. Hydrocarbons ये, ये कहना चाह रहा है कि हाइड्रोफोबिक एंड होता है और एक होता है हाइड्रोफिलिक एंड। अब ये जो ऐसे ऐसे दिख रहा है इसको हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफोबिक एंड बोलते हैं, और ये जो गोल सा दिख रहा है इसको हाइड्रोफिलिक बोलते हैं। नहीं दिख रहा है तो और जूम कर देते हैं, देखिए, ठीक है। ये हो गया हाइड्रोफिल फोबिक और ये हो गया हाइड्रोफिलिक। तो ये जो लंबा जैसा मैंने पूंछ जैसा दिख रहा है वो फोबिक है, और जो गोल सा दिख रहा है वो फिलिक है, और ये सोप का मॉलिक्यूल है। Is that clear? हम्म, अब देखिए, अब कह रहा है कि when soap is at the surface of water, अब ये सोप जो है सरफेस के वाटर ऑफ सरफेस जाता है, the hydrophobic tell जो है of the soap will not be soluble in water. Hydrophobic वाला जो है ना वो वाटर में सोल्यूबल होता ही नहीं है, वाटर में सोल्यूबल नहीं होगा, ठीक है। And soap will align, uh, along with the surface, surface of water with the ionic ends, uh, water and hydrocarbon tails producting pro Protruding protruding out of water, उसको जो बाहर से वाटर से निकालने की कोशिश करता है। कैसे दिखाते हैं हम आपको, देखिए कैसे वो निकालता है। देखिए अब ये क्या बोलता है, मान लीजिए वाटर है, ये क्या है बच्चों, वाटर है, लिखा था क्यों नहीं, ठीक है, वाटर है, ठीक है। अब ये क्या हमारा गंदगी है, यही हमारा क्या है, डस्ट है, मैंने डर्ट है, ठीक है, ग्रीस और गर्ड डर्ट, ये ग्रीस है, इसको डर्ट बोल रहे हैं, इसको निकालना है। देखिए हाइड्रोफिलिक एंड, ऊपर वाला जो काला सा दिख रहा है वो हाइड्रोफिलिक है और नीचे वाला क्या है, हाइड्रोफोबिक है। इसको क्या कर रहा है, टान रहा है। अब यहाँ पर क्या था हमारा, डस्ट था, डर्ट था। ये जो हाइड्रोफोबिक्स हैं, हाइड्रोफोबिक एंड है, ये सब हाइड्रोफोबिक एंड सब जो है, हाइड्रोफोबिक एंड क्या कर रहा है, उसमें जाके इसमें सट रहा है। देखिए यहाँ पे जाके सटने की कोशिश कर रहा है, हाइड्रो हाइड्रोफोबिक जो है, हाइड्रोफोबिक नीचे वाला देखिए इसको जाके सट जाएगा यहाँ पे, ठीक है, सट जाएगा। और हाइड्रोफिलिक क्या करेगा, उसको ऊपर की तरफ खींचने की कोशिश करेगा। देखिए पहले तो सब आके है जो साब डिटर्जेंट वाला है, जो सोप वाला है, जो इस पे आके सट रहा है, ठीक है। फिर देखिए फिर इसको क्या कर रहा है, खींचने की कोशिश कर रहा है। देखिए चित्र को ध्यान से देखिए, पहले ये हमारा डर्ट था, ये डर्ट था यहाँ पे, फिर इसमें है जो सब है जो मिजल से जो आके बैठा, ठीक है, मिजल से जो बच्चे आके बैठा, और फिर ये जो इसको क्या करने की कोशिश करा, देखिए खींचने की कोशिश करा ऊपर नहीं, चलो ऊपर, चलो ऊपर, हर बस में देखिए ऊपर खींचने की कोशिश कर रहा है। Is that clear? और देखिए अगला पार्ट में और ज़्यादा समझ में आ जाएगा। देखिए देखिए इसको खींचने की कोशिश कर रहा है ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ इसको खींचने की कोशिश कर रहा है, खींचते खींचते इसको क्या कर दिया, गोल बना दिया, वही मीजल्स वाला। और ये देखिए मीजल्स अरे कोरोना वायरस जैसा दिख रहा है, ठीक है, मीजल्स जैसा इसको ऊपर जो ऊपर लेके चला गया। इस प्रकार से हमारा क्लोथ क्या हो गया, क्लीन हो गया। वाटर में क्लोथ, वाटरी क्लोथ है, ठीक, वहाँ पे वाटर लिख दिया था इसलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है वो बातों को हम लोग फटाक से पढ़ लेते हैं और उसको खत्म करते हैं इस चीज़ को, ठीक है, इस चैप्टर को। अब देखिए क्या लिखा हुआ है बच्चों, कह रहा है कि these molecules, these molecules have the unique orientation on unique orientations that keep the hydrocarbons portions out of the water. ये मॉलिक्यूल्स है कि एकदम यूनिक फीचर रखते हैं, ठीक है, और ये एक हाइड्रोकार्बनिक चेन है, ठीक है, हाइड्रोकार्बन का एक चेन है। Is it clear? The cluster of molecules, cluster माने एकदम झुंड, the cluster of molecules, the cluster of molecules बच्चों, in which in which the hydrophobic, hydrophobic tails are the interior the cluster. Hydrophobic जो होता है नीचे में होता है बच्चों क्लस्टर के, ionic ends are the surface of the cluster, और वहीं आयनिक एंड्स जो होता है हाइड्रोफिलिक जो है ऊपर में होता है क्लस्टर के, क्लस्टर मैंने झुंड के।
This formation is called the micelles. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मीजल्स कहते हैं। Soap in the form of the micelles is available to clean. Soap है जो मीजल्स के रूप में है जो क्लीन करता है कपड़ों को। Since the oily dirt will be collected in the centre of the micelles. और ऑयली डर्ट जो है बीच में है जो क्या हो रहा था, कलेक्ट हो रहा था, यहाँ आप लोगों ने देख लिया था। The micelles stay in the solution as a colloid, ठीक है। मीजल्स है जो एकदम कोलाइडी सॉल्यूशन होता है, वो उसमें पूरी तरह से ज़्यादा घुलता नहीं है। Will not come together to precipitate because the ions repulsion. ये precipitate भी नहीं होता है। मिजल्स क्या होता है, नीचे में जाके जमता भी नहीं है। Is that clear? अब कह रहा है कि thus the dirt suspended in suspended in the micelles is also easily easily ये क्या लिखा हुआ, हाँ, इजिली रिंस्ड अवे, ठीक है, उसको आराम से वो निकाल देता है। Is that is that clear? अब देखिए the soap micelles the soap micelles are the are large enough to scatter light. जो आ, क्या बोलता है, मिजल्स होता है लाइट को स्कैटर करने के लिए भी लार्ज इनफ होता है। Hence soap solution appears cloudy, इसलिए हमारा सोप का सॉल्यूशन कैसा दिखता है, क्लाउडी दिखता है। कैसे दिखता है, क्लाउडी। इस प्रकार से बच्चों हम लोगों ने carbon it's compounds के चैप्टर को बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर लिया। अगर यहाँ तक अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट हो, ठीक है, तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, ठीक है, तो आ, क्या बोलता है, लाइक करें, क्या करें बच्चों, लाइक कर देना है कटाक से, ठीक है, और सब्सक्राइब भी कर देना है, ठीक है। अगर इसमें अगर आपको कोई डाउट लगता है, अगर आपका कोई सजेशन है, ठीक है, तो कृपया करके आप बता सकते हैं कमेंट में, ठीक है, कि इसमें और भी क्या कुछ सुधार हो सकता है। अगर मैंने कहीं गलती कर दिया हो तो इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।